Hello guys, welcome to our channel Philosophical Study. सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत thank you हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करूंगा आप सब बहुत अच्छे हैं और आपका प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से चल रहे होंगे। तो गाइज, मैं Rahul Mondal स्वागत करता हूं आप सभी को इस one day one topic series में। तो आज हम लोग इस सेशन में Yoga Philosophy को complete करवाऊंगा थ्रू एमसीक्यूज। तो पिछले सेशन में हम लोगों ने सांख्य फिलोसफी को complete करवाया था। उम्मीद करूंगा वो सेशन आप लोगों ने देखा है। अगर नहीं देखा है तो अभी जाओ इस चैनल में जाकर देख लो। तो Yoga Philosophy से जितने सारे क्वेश्चंस आप लोगों को करवाऊंगा वो सारे previous year question है। इससे आप लोगों का ट्रेंड पता चल जाएगा कि किस तरह से क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, राइट। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा।
Ishwara Pranidhana according to Yoga philosophy is a kind of. तो योग दर्शन के अनुसार ईश्वर प्रणिधान किसका प्रकार है? ऑप्शन ए ध्यान, ऑप्शन बी नियम, ऑप्शन सी आसन या फिर ऑप्शन डी यम। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन 2021 से लिया गया है और ये Astanga yoga से पूछा है, राइट। तो ये जो ईश्वर प्रणिधान है वो नियम के अंडर आते हैं, राइट। और नियम फाइव टाइप्स के होते हैं और कौन कौन सा? शौच, संतोष, तप, स्वाध्याय और लास्ट में है ईश्वर प्रणिधान, राइट। तो यहाँ पर क्वेश्चन में ईश्वर प्रणिधान पूछा है तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which one among the following is not a Chittabritti according to Patanjali yoga. तो पतंजलि योग के अनुसार निम्नलिखित में से कौन Chittabritti नहीं है? तो ऑप्शन ए अविद्या, ऑप्शन बी निद्रा या फिर ऑप्शन सी प्रमाण या फिर ऑप्शन डी विकल्प। तो फ्रेंड्स Chittabritti फाइव टाइप्स के होते हैं according to Yoga philosophy, right. और वो कौन कौन सा? प्रमाण, विपर्जय, विकल्प, निद्रा और स्मृति, राइट। तो यहाँ पर देखो जो अविद्या है वो तो नहीं है, राइट। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और अविद्या ये क्या है अकॉर्डिंग टू Yoga Philosophy? ये Chittabritti का जो सेकंड स्टेप्स है विपर्जय, उसका ही एक पार्ट है, राइट। और उसको पंचक्लेश के रूप में जाना जाता है। और पंचक्लेश कौन कौन सा है? अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष और अभिनिवेश। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Select the correct sequence with reference to yoga system. तो योग प्रणाली के संदर्भ में सही क्रम का चयन करें। तो देखो क्या क्या दिया है, नियम, प्राणायाम, यम, आसन और प्रत्याहार। तो ये सारे ऑप्शन और ये जो कीवर्ड है छोटे छोटे, ये सारे सुनने के बाद आप लोगों को याद आना चाहिए कि ये Astanga yoga से पूछा है, राइट। और Astanga yoga का जो सही क्रम है वो कौन सा है? यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, राइट। तो यहाँ पर देखो सी तो पहले आएगा, राइट, जम, उसके बाद नियम, सी, उसके बाद ए। तो देखो एक ही दो ऑप्शन है, थ्री एंड फोर, और नियम के बाद ये आसन आना चाहिए तो ऑप्शन डी आएगा। तो सी, ए और डी, तो देखो एक ही ऑप्शन है, वो है ऑप्शन थ्री, राइट। तो ऑप्शन थ्री हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Arrange the following in the correct sequence for yoga samadhi. तो योग समाधि के लिए निम्नलिखित को सही क्रम में व्यवस्थित करें। तो देखो option A Sanand, option B Sasmit, option C Savitarka और ऑप्शन डी Savichara. तो फ्रेंड्स Yoga Philosophy ने योग समाधि को दो टाइप्स में डिवाइड किया है। एक तो है संप्रज्ञात समाधि और दूसरा है असंप्रज्ञात समाधि, राइट। अब संप्रज्ञात समाधि को चार टाइप्स में डिवाइड किया है और वो कौन कौन सा है? Savitarka, Savichara, सानंद और सस्मित। तो पहले Savitarka आएगा तो सी पहले आएगा, उसके बाद आएगा Savichara तो डी आएगा और उसके बाद आएगा सानंद, राइट, मीन्स ए आएगा। तो ऑप्शन थ्री देखो सी डी ए और बी तो है सस्मित, राइट। तो ऑप्शन थ्री हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following is defined by Patanjali as one who is free from the effects of afflicted actions? तो निम्नलिखित में से किसे पतंजलि ने दुष्ट कर्मों के प्रभाव से मुक्त के रूप में परिभाषित किया है? तो ऑप्शन ए चित्त, ऑप्शन बी Kaivalya, ऑप्शन सी पराब्रह्म या फिर ऑप्शन डी गॉड। तो फ्रेंड्स तो देखो ऑप्शन ए चित्त, ये तो सत्य रजतम इन तीनों गुणों को एक साथ में मिलकर ये चित्त गठित होता है, राइट। तो ये चित्त तो नहीं होगा। आप देखो ऑप्शन बी Kaivalya, Kaivalya तो ये मुक्ति के बारे में बोला है, राइट, ये भी नहीं होगा। आप देखो ऑप्शन सी पराब्रह्म, तो ब्रह्म के तो कोई बात यहाँ पर पतंजलि ने नहीं किया है, तो बचा कौन? गॉड, तो यही होगा। महर्षि पतंजलि ने योग सूत्र में जो समाधिपाद का 24 समाधिपाद है वह पर ईश्वर का डेफिनेशन दिया है इस तरह के कि क्लेश कर्म विपाक शये अपरामृष्ट पुरुष विशेष ईश्वर, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। According to whom yoga is the cessation of the modification of chitta. तो किसके अनुसार योग चित्त के संशोधन का निरोध है? तो option A Vasubandhu, option B Patanjali, option C Ishwar Krishna, option D Vijnana Bhikshu. तो फ्रेंड्स ये एक स्टैटिक क्वेश्चन है और Yoga Philosophy को तो पतंजलि ने प्रोपाउंड किया है, राइट। तो यहाँ पर देखो ऑप्शन बी पतंजलि हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
Which part और पाद of Yoga Sutra discuss about the concept of Kriya Yoga. तो योग सूत्र का कौन सा भाग और पाद क्रिया योग की अवधारण के बारे में चर्चा करता है? तो ऑप्शन ए विभूति पाद, ऑप्शन बी Kaivalya पाद, ऑप्शन सी साधना पाद या फिर ऑप्शन डी समाधि पाद। तो फ्रेंड्स एक स्टैटिक क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो है ऑप्शन सी साधना पाद। और साधना पाद में 55 सूत्र है, राइट। और वहाँ पर बोला है कि ये जो समाधि, ये समाधि को अचीव करने के लिए आप लोगों को ये क्रिया योग और बहुत सारे क्लेश, कर्मफल, ये जो दुख, त्रिविध दुख है, राइट, उसका कारण और उसको निवृत्ति और निवृत्ति का जो उपाय है वो सारे डिस्कस किया है इस साधना पाद में, राइट। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट आंसर होगा। और समाधि पाद में 51 सूत्र है और वहाँ पर सिर्फ योग का स्वरूप और उसका टाइप्स बहुत सारे पूछा गया है। और जो विभूति पाद है वहाँ पर 56 सूत्र है, राइट। और विभूति पाद में तो योग का बहुत सारे दिक और योग का और ये योग से बहुत सारे अलौकिक शक्ति हासिल किया जा सकता है, वो विभूति पाद में डिस्कस किया है। और, और Kaivalya पाद में 33 सूत्र है और वहाँ पर Kaivalya मीन्स मुक्ति का जो स्वरूप है और उसका जो टाइप्स है वो सारे यहाँ पर डिस्कस किया है, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। What is the correct sequence of niyamas according to Yoga darshan. तो योग दर्शन के अनुसार नियमों का सही क्रम क्या है? तो ऑप्शन ए शौच, संतोष, तापस, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान, या फिर ऑप्शन बी संतोष, शौच, ईश्वर प्रणिधान, तापस और स्वाध्याय, या फिर ऑप्शन सी तापस, स्वाध्याय, शौच, संतोष, ईश्वर प्रणिधान, या फिर ऑप्शन डी ईश्वर प्रणिधान, शौच, संतोष, तापस एंड स्वाध्याय। तो फ्रेंड्स ये स्टैटिक क्वेश्चन है, तो आप लोगों को ये सीक्वेंस याद होना चाहिए। तो शौच, संतोष, तापस, स्वाध्याय और ईश्वर प्रणिधान, तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा, राइट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो what indicates the perfection of dhyan according to Yoga Sutra. तो योग सूत्र के अनुसार क्या ध्यान की पूर्णता की इंगित करता है? तो option A not harming any living being, option two leading a spiritual life, option three violent creatures giving up their violent nature, या फिर option four perfect peace of mind. तो फ्रेंड्स योग दर्शन में तो वायलेंट और ये वायलेंट का तो कोई बात यहाँ पर नहीं हुआ है, या के जी एफ टू के तरह ये वायलेंट नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है। तो देखो option one not harming any living being, ये भी कहीं ना कहीं ये एक नेगेटिव सेंस है, तो ये भी नहीं होगा। और लीडिंग ए स्पिरिचुअल लाइफ या फिर परफेक्ट पीस ऑफ माइंड, तो इन दोनों को कंपेयर किया जाए तो option four perfect peace of mind ये सबसे अच्छा आंसर होगा। तो ध्यान करने से हमारा माइंड ये विचलित नहीं होता है, राइट। ये परफेक्ट पीस ऑफ माइंड यही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following is the correct meaning of the word Kaivalya in Patanjali yoga system? तो पतंजलि योग प्रणाली में Kaivalya शब्द का सही अर्थ निम्नलिखित में से कौन सा है? तो option A union with Ishwar, option two separation of Purusha from Prakriti, या फिर ऑप्शन थ्री सेल्फ हिप्नोटाइजेशन, या फिर option four control of breath. तो फ्रेंड्स Yoga darshan में जो Kaivalya है वो तो Kaivalya मीन्स मुक्ति है, राइट। ये मुक्ति की तरफ बात करते हैं। तो ये देखो सेपरेशन ऑफ पुरुष फ्रॉम प्रकृति, यही है एक सबसे बेस्ट आंसर। देखो यूनियन विथ ईश्वर ये भी हो सकता था, लेकिन यहाँ पर सेपरेशन ऑफ पुरुष फ्रॉम प्रकृति दिया हुआ है, तो ये सबसे बेस्ट आंसर होगा। और सेल्फ हिप्नोटाइजेशन ये तो बिल्कुल नहीं होगा, और कंट्रोल ऑफ ब्रीथ ये तो ध्यान में आ जाएगा ना। तो ऑप्शन टू हमारा करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Mark the incompatible one from the options given below with reference to Patanjali. तो पतंजलि के संदर्भ में नीचे दिए गए विकल्पों में से असंगत को चिन्हित करें। तो यहाँ पर कौन सा असंगत है ये आप लोगों को चिन्हित करना होगा। तो देखो option one, Ishwar is a special kind of Purusha who is eternal emancipated, right. और option two, Ishwar is the creator, perceiver and destroyer of the world, या फिर option three, Ishwar is the purest knowledge, या फिर option four, Ishwar has nothing to do with the bondage and liberation of the Purusha. तो फ्रेंड्स इनमें से जो ऑप्शन टू है Ishwar is the creator, perceiver and destroyer of the world, ये बिल्कुल नहीं है according to Patanjali yoga system, right. तो ये किससे संगत है? ये नया फिलोसफी से संगत है, राइट। तो ऑप्शन टू हमारा सही आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Select the option that presents Chitta bhumis in correct sequence as per yoga. तो उस विकल्प का चयन करें जो योग के अनुसार Chitta bhumi को सही क्रम में प्रस्तुत करता है। तो ऑप्शन वन क्षिप्त विक्षिप्त एकाग्र मूढ़ एंड निरुद्ध, ऑप्शन टू क्षिप्त विक्षिप्त मूढ़ एकाग्र एंड निरुद्ध, ऑप्शन थ्री क्षिप्त मूढ़ विक्षिप्त एकाग्र एंड निरुद्ध, या फिर ऑप्शन फोर क्षिप्त मूढ़ विक्षिप्त निरुद्ध एंड एकाग्र। तो फ्रेंड्स Yoga darshan ने Chitta bhumi को फाइव टाइप्स में डिवाइड किया है और वो आप लोगों को एक सीक्वेंस वाइज याद होना चाहिए, और वो है क्षिप्त मूढ़ विक्षिप्त एकाग्र और निरुद्ध।
तो यहाँ पर देखो ऑप्शन थ्री क्षिप्त मूढ़ विक्षिप्त एकाग्र एंड निरुद्ध, तो यही है। तो ऑप्शन थ्री हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो which one among the following is not Chitta bhumi as per yoga philosophy. तो योग दर्शन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा चित्त भूमि नहीं है? तो हम लोगों ने पिछले क्वेश्चन में ही फाइव टाइप्स को चित्त भूमि को डिस्कस किया कि क्षिप्त मूढ़ विक्षिप्त एकाग्र और निरुद्ध है। तो उनमें से देखो यहाँ पर राग ये तो नहीं है, राइट। तो ऑप्शन फोर हमारा सही आंसर हो जाएगा। और ये राग अकॉर्डिंग टू Yoga Philosophy ये कौन सा है? ये पंचक्लेश का एक क्लेश है, राइट। अविद्या, अस्मिता, राग, द्वेष एंड अभिनिवेश, तो ये पंचक्लेश का एक क्लेश है। तो बेसिकली देखा जाए तो योग दर्शन में जो क्वेश्चंस पूछा जाता है वो सीक्वेंस और कौन सा है कौन सा नहीं है, यही सारी पूछा जाता है, राइट। तो जितने सारे सीक्वेंस है वो सारे याद कर लो, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्षिप्त is a stage of chitta in which, तो क्षिप्त चित्त की वो अवस्था है जिसमें, तो ऑप्शन ए चित्त is dominated by the rajas गुण, ऑप्शन बी चित्त is dominated by तमस गुण, ऑप्शन सी चित्त is dominated by सत्व गुण, या फिर ऑप्शन डी चित्त is beyond gunas. तो फ्रेंड्स ये क्षिप्त एक चित्त भूमि का एक स्टेज है, राइट। और चित्त में ये रजोगुण का प्रभावित ज़्यादा होता है, जहाँ पर वो है क्षिप्त स्टेज, राइट। तो ऑप्शन ए चित्त is dominated by रजस गुण, तो चित्त रजोगुण से प्रभावित होता है। तो ऑप्शन ए हमारा करेक्ट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। According to yoga which of the following refers to a stage when mind concentrates on panchatanmatras with remembrance of their qualities. तो योग के अनुसार वो कौन सी अवस्था है जिसमें चित्त पंच तन्मात्रों एवं उनके गुणों पर केंद्रित रहता है? तो ऑप्शन ए Savitarka, ऑप्शन बी Savichara, ऑप्शन सी सानंद या फिर ऑप्शन डी सास्मित। तो फ्रेंड्स ये एक स्टैटिक क्वेश्चन है, आप लोगों को एज it is याद रखना होगा। और इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी Savichara. तो Savichara refers to a stage when mind concentrates on panchatanmatra with remembrance of their qualities, right. तो आज इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है। तो which of the following is an example of vikalpa according to yoga philosopher. तो योग दर्शन के अनुसार विकल्प का दृष्टांत तो कौन सा है? तो option A to presents distinction between purusha and consciousness, या फिर option B to presents snake in a rope, या फिर option C to presents rope as a rope, या फिर option D to presents two moons by putting finger on eyes. तो फ्रेंड्स ये भी एक स्टैटिक क्वेश्चन है, आप लोगों को एज it is याद रखना होगा। और ये जो विकल्प का दृष्टांत है वो है to presents distinction between purusha and consciousness, यही है। देखो एक बात दिमाग में बिठा लो कि जहाँ पर पुरुषों एंड प्रकृति या फिर पुरुष या कॉन्शियसनेस के डिस्टिंक्शन करता है वही सबसे बेस्ट आंसर होगा अकॉर्डिंग टू योगा या फिर सांख्य फिलोसॉफी, राइट।
ओके, तो दैट्स ऑल। उम्मीद करूंगा ये सेशन और ये सीरीज़ दोनों आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अब फटाफट से कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके अपना फीडबैक दीजिए। और एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ आप लोगों को, थर्टीएथ अप्रैल आप लोगों का एक टेस्ट होगा, ठीक है, गूगल फॉर्म में। टाइम अभी भी शेड्यूल नहीं हुआ है, आप लोग Telegram channel पे जुड़े रहे, हम वहाँ पर आपको बता देंगे और लिंक भी वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। ओके, तो मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए हंसते रहे, मुस्कुराते रहे और चित्त को शांत रखकर अपने प्रिपरेशन को आगे लेकर चले। Thank you, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।